तो चलिए FB Talk के एक और एपिसोड को फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। और आज भी भाई बहुत सारा इंपॉर्टेंट अपडेट निकल कर आया है Indian Football से जुड़े, तो आपको अगर जानना है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि मजबूरन आज मुझे वॉइस ओवर करना पड़ रहा है भाई, थोड़ा बहुत दिक्कत है इसीलिए मैंने फेस कैप नहीं किया है और इस तरीके से भाई आपको कुछ दिन वीडियो में देने वाला हूँ, लेकिन अपडेट आपको जरूर मिलेगा। और FB Talk का भाई जो समय है भाई वो भी थोड़ा बहुत आपको चेंज होते हुए दिखाई दे रहा है, क्योंकि इस टाइम पर मैं FB Talk नहीं देता हूं। तो कल मैंने आपको अपडेट नहीं दिया था, तो मैंने सोचा कि आज उस सारे अपडेट को कवर कर लिए जाए फटाफट और उसके बाद एक और एपिसोड में आपको आज ही प्रदान कर दूंगा। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहना, बहुत सारा इंटरेस्टिंग अपडेट है, आपको सब कुछ बता दूंगा। तो आज पहला अपडेट आ रहा है मुंबई सिटी एफसी की तरफ से, दो अपडेट है। तो पहला अपडेट आ रहा है भाई कि इगोर एंगुलो के साथ मुंबई सिटी एफसी का डील डन हो चुका है, साइनिंग कंप्लीट हो चुका है, इस तरह का ही अपडेट है। इगोर एंगुलो स्पेन से बिलोंग करता है, उम्र है सैंतीस साल, thirty seven years, as striker खेलता है। लास्ट सीजन उन्होंने ISL में गोल्डन बूट खिताब जीता था। एफसी गोवा की तरफ से 21 अपीयरेंस पे उन्होंने 14 गोल लगाए थे, उसके चलते उनको भाई गोल्डन बूट मिला था। और उनका जो लास्ट परफॉर्मेंस था उसको ही देखते हुए भाई यहाँ पर मुंबई सिटी एफसी ने उनके ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है और साइनिंग भी कंप्लीट कर लिया है। ओडिशा एफसी के साथ इनका लिंकअप हुआ था, लेकिन ओडिशा एफसी को उन्होंने ना कह दिया था जब मुंबई सिटी एफसी का ऑफर उनके पास पहुंचा था। यहाँ पर एक मेन फैक्टर भाई काम कर रहा है, वो भाई एएफसी चैंपियन लीग खेलने का मौका। जैसे कि लास्ट सीजन जब FC Goa FC champion league खेला था तब इगोर एंगुलो को उनके स्क्वाड से ही बाहर कर दिया था, लेकिन अब Mumbai city FC next AFC champion league खेलने वाला है 2022 में, और उसी लिए भाई मुझे लग रहा है कि यहाँ पर Igor Angulo Mumbai city FC में शिफ्ट हो चुका है कि उनको एएफसी चैंपियन लीग खेलने का मौका मिलेगा। यही एक चीज है जो इगोर एंगुलो को भाई कन्विंस कर लिया है मुंबई सिटी एफसी में शिफ्ट होने के लिए। और इसके बाद मुंबई सिटी एफसी का दूसरा अपडेट आ रहा है भाई Apuia को लेकर। भाई Apuia भी मुंबई सिटी एफसी में शिफ्ट हो रहा है, आप लोग कंफर्म मान लीजिए। जैसा कि कुछ दिन से रूमर चल रहा था कि ठीक है मोहन बागान के साथ सब कुछ फाइनलाइज होने ही वाला है, एकदम नेगोशिएशन फाइनल स्टेज पर पहुंच चुका है, लेकिन भाई कॉन्विंस यहां पर कर लिया है मुंबई सिटी एफसी ने Apuia को। एटीके मोहन बागान और नॉर्थ इंडिया एफसी के बीच भाई बातचीत चल रहा था। एटीके मोहन बागान से कुछ खिलाड़ी मांग रहा था, Apuia के बदले में पैसा भी मांग रहा था, ट्रांसफर फी भी मांग रहा था, लेकिन सब कुछ देने के लिए तैयार था एटीके मोहन बागान, सिर्फ प्लेयर को छोड़कर कुछ प्लेयर वो मांग कर रहा था, लेकिन वो नहीं दे सकता है एटीके मोहन बागान। उसके साथ साथ भाई मुंबई सिटी एफसी का जो प्रोजेक्ट है वो Apuia को बहुत ही ज़्यादा प्रभावित किया है। एफसी चैंपियन लीग में भी भाई एक अच्छा प्रोजेक्ट है Apuia के लिए मुंबई सिटी एफसी में, इसीलिए उन्होंने मुंबई सिटी एफसी को चूज किया है ओवर एटीके मोहन बागान। एटीके मोहन बागान के साथ भाई उतना ज़्यादा उनका कॉन्फिडेंस हमें नहीं दिखाई दिया, कॉन्फिडेंस नहीं कर पाया मुंबई सिटी एफसी जिस तरीके से उनको कॉन्फिडेंस किया है ठीक है मोहन बागान वो नहीं कर पाया है। और उसके ही चलते भाई Apuia मुंबई सिटी एफसी में जाने का अपना मन बना लिया है। मुंबई सिटी एफसी को उन्होंने चूज किया है अपने नेक्स्ट लॉन्ग टर्म प्रोसेस के लिए। हाँ, मुंबई सिटी एफसी कहते हैं एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस में रहेगा Apuia, ये भी एक अच्छा प्रोजेक्ट है और उसको ही देखते हुए भाई Apuia नेक्स्ट अब मुंबई सिटी एफसी में शिफ्ट हो रहा है, एकदम कंफर्म चीज है। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आ रहा है बेंगलुरु एफसी की तरफ से। भाई बेंगलुरु एफसी ने एक बहुत ही शानदार स्ट्राइकर को साइन कर लिया है जो कि है Bidyashagar Singh. तेईस साल का एक स्ट्राइकर है। लास्ट सीजन ट्राई एफसी के साथ खेलते हुए आई लीग में उन्होंने बारह गोल लगाया था और गोल्डन बूट भी हासिल किया था। बहुत सारे टीमों ने उनके ऊपर इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन फाइनली भाई बेंगलुरु एफसी ने उनको कॉन्विंस कर लिया और बेंगलुरु एफसी में ऑफिशियली शिफ्ट हो चुका है। कल ही ऑफिशियल अपडेट आ चुका था। इससे पहले भाई जैसे कि मैंने आपको बताया कि ट्राई एफसी के साथ खेल रहा था, उससे पहले वो ईस्ट बंगाल के साथ खेलता था दो हज़ार अठारह से लेकर दो हज़ार बीस तक और पच्चीस अपीयरेंस पे ईस्ट बंगाल के साथ चार गोल भी है उनके नाम। लेकिन लास्ट सीजन बहुत ही शानदार गया है उनका और उसके ही चलते बेंगलुरु एफसी ने उनके ऊपर इंटरेस्ट दिखाया था और भी बहुत सारे क्लब ने इंटरेस्ट दिखाया था, लेकिन अंत में जाकर Bidyashagar Singh ने बेंगलुरु एफसी को चूज किया है। और मुझे लग रहा है कि यहाँ पर सुनील छेत्री के साथ वो खेलेगा और उनको बहुत सारा चीज सीखने को मिलेगा, जो कि एक बहुत अच्छा चॉइस है विद्यासागर का, क्योंकि सुनील छेत्री इस टीम में मौजूद है और उनको भाई गाइड कर सकता है सुनील छेत्री। मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा है इस तरीके का डिसीजन देखकर Bidyashagar Singh का। और इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आ रहा है भाई केरला ब्लास्टर एफसी के विदेशी खिलाड़ियों को लेकर। जैसा कि भाई आपको पता है कि टाइम्स ऑफ इंडिया का जर्नलिस्ट मार्कस ट्विटर में हमेशा ही एक्टिवेट रहता है और उनको ट्वीट में बहुत सारा सवाल किया गया था केरला ब्लास्टर एफसी के विदेशी खिलाड़ियों के रिगार्डिंग और उन्होंने बहुत कुछ बताया ही भी है, वो मैं आपको एक एक करके बता देता हूं। तो उन्होंने बताया कि केरला ब्लास्टर एफसी अभी दो विदेशी स्ट्राइकर साइन करने वाला है, साथ साथ दो डिफेंडर और एक डिफेंसिव मिडफील्ड को साइन कर सकता है। और अगर कोई सेंट्रल डिफेंडर अगर डिफेंसिव मिडफील्ड का भी काम कर सकता है तो यहाँ पर सिर्फ चार ही विदेशी खिलाड़ी साइन होगा केरला ब्लास्टर एफसी में, नहीं तो भाई पांच विदेशी उनको मजबूरन करना पड़ेगा। साथ साथ उनकी स्ट्राइकर के बारे में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा फैक्ट हमें पता चला है। तो केरला ब्लास्टर एफसी का भाई as a striker first choice था एरिदन संताना और उनके पास अच्छा खासा ऑफर भी गया था केरला ब्लास्टर एफसी की तरफ से, लेकिन जब बहुत ही कम पैसे में वो स्पेन में रहने का डिसीजन लिया भाई, वहाँ पर एकदम सरप्राइज हो गया था केरला ब्लास्टर एफसी के मैनेजमेंट। लेकिन भाई कुछ नहीं कर सकते आप लोग, खिलाड़ी का जो डिसीजन है उसको ही मानना पड़ेगा। तो संताना ने स्पेन में रहने का डिसीजन ले लिया है और केरला ब्लास्टर एफसी अभी भाई बेल्जियम के टॉप डिवीजन पर एक स्ट्राइकर खोज रहा है, स्ट्राइकर का खोज लगाया है उन्होंने और चलिए देखते हैं कि आगे चलकर क्या पता चलता है। लेकिन अपडेट यही कि बेल्जियम के टॉप डिवीजन का एक स्ट्राइकर केरला ब्लास्टर एफसी में नेक्स्ट आने वाला है।
साथ साथ केरला ब्लास्टर्स एफसी के भाई कैप्टन Sergio Cidoncha को लेकर भी अपडेट दिया है। Sergio Cidoncha भाई कमबैक कर सकता है फिर से केरला ब्लास्टर्स एफसी में। केरला ब्लास्टर्स एफसी अपने रडर में उनको अभी भी रखा है। अगर आपको नेक्स्ट सीजन सिडोंचा फिर से कमबैक करते हुए दिखाई दे केरला ब्लास्टर्स एफसी में तो सरप्राइज मत होइए, क्योंकि सिडोंचा के साथ अभी भी भाई कनेक्शन है केरला ब्लास्टर्स एफसी का और केरला ब्लास्टर्स एफसी का प्लान भी है कि फिर से उनको नेक्स्ट सीजन बुला लिया जाए उनके टीम में। तो एक बहुत ही बड़ा अपडेट यहाँ पर भी आपको मैंने बता दिया। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट आ रहा है भाई नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी की तरफ से। भाई नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने खसा खमारे के साथ एक साल का कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन कंप्लीट कर लिया है। हमारे पास अपडेट पहुंच चुका है, रिपोर्ट आ चुका है कि खसा खमारे के साथ सब कुछ कंप्लीट हो चुका है कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंशन को लेकर। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एटीके मोहन बागान की तरफ से। भाई एटीके मोहन बागान का आज एक कॉन्ट्रैक्ट रिन्यूअल होने वाला है, उन्होंने पोस्ट करके खुद ही बताया है। आज 29 जुलाई मोहन बागान डे पर बहुत कुछ हमें देखने को मिलेगा। एटीके मोहन बागान में बहुत सारा सरप्राइज आने वाला है, तो भाई पेज को जरूर फॉलो करते रहना। एटीके मोहन बागान का कभी भी किसी वक्त आपको अपडेट मिलने वाला है। मुझे तो लग रहा है कि भाई एटीके शायद एटीके मोहन बागान रॉय कृष्णा या डेविड विलियम्स को आज अनाउंस कर सकता है, इन दोनों में से कोई एक को। नेक्स्ट इसके बाद अपडेट आ रहा है भाई एरिक पाटल को लेकर। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि बेंगलुरु एफसी के साथ एरिक पाटल का रिलेशन थोड़ा बहुत अभी गड़बड़ होते हुए हमें दिखाई दे रहा है और सुनाई दिया है कि भाई बेंगलुरु एफसी उनको रिलीज कर देगा और उनके ऊपर इंटरेस्ट दिखाया है भाई उड़ीसा एफसी। अगर बेंगलुरु एफसी उनको ऑफिशियली रिलीज कर देता है तो उड़ीसा एफसी में शिफ्ट हो सकता है एरिक पटेल। इस तरह का ही रूमर से एरिक पटेल के ऊपर उड़ीसा एफसी ने अपना नजर दिया है। तो फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना ही। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।